नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्टोलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुनने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बेल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो भरोसा अगर खुदा पर है जो तक देर में लिखाए वो मिलेगा परन्तु भरोसा अगर खुद पर है तो खुदा वो लिखेगा जो आप चाहेंगे और दोस्तों सक्ती कदर करने में कभी देर मत करना जो आज की दोर में में तुम्हें अपना वक्त देता हो और इंसान द इतिहास कवा है कि आज تख कभी नमक कीरे नहीं पड़े और मिठाई में अक्सर परजाया करते हैं और दोस्तों करवासत है कि माता-पिता की नसीभ सब को बुरी लगती है परथो माता-पिता का व्सीहत सब को अच्छी लगती है और रिष्टा दिल में होना चाहिए सब्दों में नहीं और नराजगी सब्दों में होना चाहिए दिल में नहीं और एक ना एक दिन हासिल कर लूँगा अपने मंजिल को धोकरे चहन तो नहीं जो खा कर मर जाओंगा और दोस्तों इनसान जब कुछ गलत करता है तो दाय माय आगे पीछे तो देख लेता है बस उपर देखना भूल जाता है और दोस्तों जब तक आपका सामना आपकी सबसे वरी कमजोरी से नहीं हो जाता तब तक आपको अपने सबसे वरी ताकत के बारे में पता नहीं चलता औ और तराजे छोटे ही रहने दो अपने मकान की जो जुग कर आ गया समझो वही अपना है और दोस्तों जो रिस्ते में जब नराजगी सिखाते और उमीदे कम होने लगे तो समनलना की दूरियों ने जगह बनाने सुरू कर दिया है और एक परवाही बताती है कि ख्याल कितना है वरना रिस्तों में कोई तराजू नहीं होता और दोस्तों कम सब्दों में बहुत बरी बात कही है किसीने कि मन में कुछ भरकर जीएंगे तो मन भरकर जी नहीं पाएंगे और दोस्तों इंसान चर्म के तोबार तो बोलना सीख जाता है लेकिन क्या बोलना है गर सीखने में पूरी उम्र भी जाती है और आजकल की रिस्तों से तो मोबायल की वैटरी जादा अची है खत मोहने से पहले वानिक तो देती है और दोस्तों धोका खाने वाला तो धोका खा कर समझ जाता है पर देने वाला खुद को जादा समझदार समझ कर गलतिया करता जाता है और दोस्तों किसी ने क्या खोब कहा है कि वक्त एक जैसा नहीं रहता सहब उसे भी रोना परता है जो दूसरों को रुलाते हैं और जिन्वी के हरता सिफ को मुस्कुरा कर जिये क्योंकि धोब की इतनी वी तेज हो, समंदर नहीं सुखा परते और कुछ लोगों को उचाई पर पहुँचने की इतनी जादा जल्दी होती है कि वह छोटे लोगों के हाथ पकरने की वज़े बरो लोगों की पाउप पकरना पसंद करते है और मेहनत का फल उस समस्या का हल देर से ही साई पर मिलता जरूर है इसलिए मेहनत करते रहे और अंते में बस इतना कहना चाता हूँ कि हौशले के तरकस में कोशिस का तीर जिंदा रखो हार जाहो जिन्दगी में बच्कुच पर जिरी जीने की ओमी जिंदा रखो तो दोस्तो यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट बॉक्स में जैम हाकालिए और हमारे चाल को सस्क्राइब करें धन्यवा दोस्तो